नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? तो आज बात करूँगी उनकी जो बोलती हैं कि मैं फेमिनिस्ट में बिलीव नहीं करती क्योंकि मैं इक्वालिटी में बिलीव करती हूँ। बात करूँगी उनकी जो मुँह पर हम भारत की जनता की बेइज्जती करती है कि मैंने आज तक किसी को अपनी फ़िल्म देखने के लिए इनविटेशन लेटर नहीं दिया। जी हाँ, अगर आपको मेरी फ़िल्में देखनी है तो आइए, नहीं देखने का मन है तो मत आइए। मोहतरमा आपसे पूछूँ जरा, बेगम पटौदी खानदान की मोहतरमा, ये फ़िल्में बनाती किसके लिए हैं आप? अगर आपको भारत की जनता आपकी फ़िल्में देखने आए तो भी ठीक है, नहीं आए तो भी ठीक है। और अलग बात है कि भारत में जब भी इनकी फ़िल्में लॉन्च होती है प्रमोशन के लिए सबसे पहले फुदक के आ जाती हैं। जी हाँ, KareenaKapoorKhan, KareenaKapoorKhan का दोस्तों आज एक बहुत ही बहुत ही घटिया स्टेटमेंट आया है जिसमें इन्होंने हमारे सुशांत भाई का इस्तेमाल किया है और बहुत ही गलत तरीके से। इनके कुछ कथित बातों को मैं आपसे आज डिस्कस करने आई हूं। जी हाँ, जो मैडम कहती हैं, इन मैडम का कहना है कि जब जून में राजपूत का, इनका शब्द था जो उन्होंने इस्तेमाल किया राजपूत का, सुशांत सिंह राजपूत नाम था उनका और ये नाम आज भी सबके हृदय में है, लेकिन शायद आपको ये नाम बोलने में भी तकलीफ हुई मिसेस पटौदी, क्योंकि आप वही औरत है जिन्होंने अपनी बेटी को हिदायत दी थी कि चाहे दुनिया के ऐरा गैरा किसी के साथ तुम डेट पे चले जाना, लेकिन उस लीड एक्टर के साथ मत जाना जिसके साथ तुमने अपनी फ़िल्म बनाई थी केदारनाथ। इतनी नफरत क्या लूट लिया उसने आपका? क्या कितना ज्यादा आपका कुछ ऐसा क्या कि आपने अपने पटौदी खानदान के कुछ जेवरात या कुछ आपने अपने कागजात उनके नाम कर दिए या उन्होंने आपके लूट लिए? इतनी क्या नफरत थी सुशांत सिंह राजपूत से मिसेस पटौदी? जी हाँ दोस्तों, इन्होंने बोला था कि अपनी बेटी के लिए सारा अली खान जो इनकी सौतेली बेटी है उनके लिए इन्होंने एक हिदायत दी थी, क्योंकि इनको सुशांत सिंह राजपूत से इतनी ज्यादा नफरत थी और उन्हीं के लिए आज ये स्टेटमेंट देती हैं कि दुनिया में जब भी मुझे सबसे ज्यादा दुख हुआ है वो जून में जो राजपूत के साथ हुआ उसके वजह से मुझे बहुत ज्यादा दुख हुआ। मैं बहुत दिन तक, बहुत दिनों तक डिप्रेशन में रही, लेकिन ये बस यही तक की थी। लेकिन जो इनका मेन मकसद था, जो ये कहना चाहती थी कि बॉलीवुड को सॉफ्ट टारगेट बनाया जा रहा है, हम भारत की आम जनता जो टिप्पणी करते हैं बॉलीवुड पर वो गलत है। इन्होंने बॉलीवुड को एक मनोरंजन का उद्योग बताया और इन्होंने ये भी कहा कि ये मनोरंजन का उद्योग है, हम जो फिल्में बनाते हैं उसका मकसद यही होता है कि हम मनोरंजन दे सके, बस इतना ही हमारा मकसद होता है। तो कोई भी कुछ भी बोल रहा है, फिल्म निर्माता क्या कर रहे हैं, फिल्म निर्देशक क्या कर रहे हैं, फिल्म के एक्टर एक्ट्रेस क्या कर रहे हैं, हमारे पर्सनल निजी जिंदगी में क्या चल रहा है, पता किसी को कुछ होता नहीं है, कोई कुछ भी बोल देता है और पता नहीं क्यों कि लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं। इन्हें बताएँ कि लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं। आप जब हमारे धर्म संस्कृति, हमारे देवी आराध्य देवी देवताओं पर जब फिल्में बनाते हैं तब आपको नहीं समझ में आता कि आपको किस तरीके चीजों पर टिप्पणी करनी चाहिए और किन सब चीजों पर टिप्पणी नहीं करनी चाहिए? ये कहते हैं कि हम बाहर से आए थे, लाहौर से आए थे मेरे पर दादा साहब, दादा साहब, और उसके बाद हमने यहाँ पर आकर विरासत बनाई। विरासत कैसे बनाई जाती है, विरासत कैसे पाई जाती है, वो अगर आप हमें ना बताएं ना तो बेहतर होगा मिसेस पटौदी, क्योंकि हमें अच्छे से पता है कि ये आप ही थी जो आपने बोला था कि सैफ अली खान के निकाह में आप जब पहुंचे थे तो आपने उन्हें अंकल कह के संबोध किया था, अंकल कह के पुकारा था। और विरासत कैसे पाई जाती है जो आज मिसेस पटौदी बन गई ये अंकल की प्यारी भतीजी, बताएंगी हमें आप? और आप हमें सिखाती हैं कि आपने और आपके पूरे खानदान ने भारत में आकर लाहौर से विरासत बनाई है अपनी मेहनत पे। कौन से मेहनत किया मैडम आपने, बताइए मुझे क्या मेहनत किया आपने? आपकी यही मेहनत थी ना कि आपकी जहां पहली फिल्म Refugee बुरी तरीके से रिफ्यूज कर दी गई थी, फिर भी आप उसी टाइम में फिल्म आई थी AmishaPatel की, वो नहीं चली। और आपने इस पे कमेंट भी किया था कि मुझे AmishaPatel से तुलना की जा रही है कि उनकी फिल्म KahoNaPyarHai चल गई, मेरी फिल्म Refugee फ्लॉप हो गई, फिर भी मुझे फिल्में क्यों दी जाती हैं, फिर भी मैं ज्यादा पेड एक्ट्रेस क्यों हूं? क्योंकि आपकी जो बनी बनाई विरासत है नेपोटिज्म क्वीन, उसकी वजह से आप ज्यादा पेड एक्ट्रेस थी, उसकी वजह से AmishaPatel दब के रह गई और आप ऊपर उछल गई। समझ में आया मैडम? तो आप हमें ना सिखाएं। जी हाँ दोस्तों, ये कहती हैं जब इनका एक बहुत ज्यादा, एक बहुत ज्यादा इन्होंने एक स्टूपिड सी डम्ब सी इनका एक स्टेटमेंट वायरल हुआ था जिसमें ये कहती हैं कि मैं फेमिनिज्म पे बिलीव नहीं करती हूं, I believe in equality. वहीं पर जब इनकी मूवी आई थी वीरे दी वेडिंग, मैं कहूंगी one of the most shittiest movie ever मैंने देखा जिसको कि फेमिनिज्म को इतना ज्यादा बढ़ावा दिया गया। और जब उसी मूवी के प्रमोशन के लिए मैडम को जब बुलाया गया तो उस प्रमोशन में इन्होंने उससे भी ज्यादा स्टूपिड और डम्ब वाली एक स्टेटमेंट दी। उन्होंने बोला I believe in feminism but little bit feminism. और फेमिनिज्म का मतलब क्या होता है, मैडम ने उसका एक अलग मतलब ही बता दिया। तो इस तरीके की डम्ब स्टेटमेंट तो हमारे तभी उन्होंने देता है। मैडम कहती हैं, जब इनको पता होगा आप लोगों को, Sony वायो जो लैपटॉप है, मैडम को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। जब उसके प्रमोशन के लिए उनको बुलाया गया, जब इन्होंने बोला, इनसे पूछा गया हार्डवेयर के बारे में, तो मैडम कहती हैं I don't know about hardware. अरे मैडम, अगर आपको किसी चीज का अगर ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है तो you should at least little, you know, you should know the little things about that ambassador जिसके आप ब्रांड बन रहे हो, जो आपका ब्रांड जिसको आप, आप प्रमोट कर रहे हो, आपको पता होना चाहिए उसके बारे में। कहती है मेरे पास तो ग्रीन वन है और ना मैंने करिश्मा कपूर के दो, मेरा बहन है ना, उसके दो बेटे हैं ना, उसको मैंने ना एक रेड वाला दिया और एक येलो वाला दिया।
हार्डवेयर की मतलब ऐसी तैसी कर दी मैडम ने कि लैपटॉप्स के हार्डवेयर्स को ग्रीन येलो रेड कलर नहीं पूछा था मोहतरमा, कलर नहीं पूछा था आपसे। तब हद तो तब हो गई कि सोनी वायो का प्रमोशन कर रही हैं बीइंग अ ब्रांड एम्बेसडर, लेकिन जब इनसे एक पत्रकार महोदया ने जब सवाल पूछा कि सैफ अली खान को आप क्या गिफ्ट करना चाहेंगी, तो कहती हैं कि सैफ अली खान के पास ऑलरेडी सोनी वायो कंपनी का लैपटॉप है, लेकिन ये अलग बात है कि वो इस्तेमाल नहीं करते, वो इस्तेमाल मैकबुक करते हैं। कैन यू बिलीव इट कि इनका ये ऊपर का पूरा ही खाली है। ये ये दिखाना चाहते हैं कि मैक इससे अच्छी कंपनी है, वो एक ब्रांड है, बहुत अच्छा ब्रांड है, तो वो इस्तेमाल करता है क्योंकि वो उससे ज्यादा अच्छा है। और being a brand ambassador of Sony Vaio, you one of the most dumbest, arrogant और एक नंबर की जिसके अंदर एटीट्यूड कूट कूट के भरा है। पहला हिदायत, अपने किसी भी स्टेटमेंट में सुशांत सिंह राजपूत का इस्तेमाल करना बंद कर दें, क्योंकि आप करना नहीं चाहते हो, क्योंकि आपने आज तक लगभग मोर देन सिक्स मंथ हो गए हैं, लेकिन सुशांत का नाम कभी नहीं लिया कि आपको इतना सा भी दुख हो रहा है, इतना सा भी खेद पहुंच रहा है, या इतना सा भी आप डिप्रेशन में गई हैं। और जब अब जाकर आपकी फिल्में रिलीज होने वाली है तो आपको लगता है कि भारत की जनता बॉलीवुड को सॉफ्ट टारगेट समझती है। आप बॉलीवुड वाले सॉफ्ट टारगेट कब से हो गए मैडम? आप लोग सॉफ्ट कब से हो गए? ड्रग्स, चरस और नशे में लुप्त हैं आप लोग, ड्रग्स में बिल्कुल डूबे हुए हैं आप लोग। तो आप लोग का सॉफ्ट और हार्डनेस की तो बात नहीं करें तो आप लोग बेहतर हो। और ये विरासत जो मेहनत से आपने बनाई है, इसकी भी बातें आप ना करें। आपकी जो एटीट्यूड और आपके जो घमंड है वो हमें दिख गया था कि आप अपने स्टेज पे अपने एम्प्लॉय से सिर्फ आपका ड्रेस ड्राई क्लीन नहीं हुआ तो उससे आप कितनी बदतमीजी से बात करती हैं। क्यों? क्योंकि आपने मेहनत के नाम पर सिर्फ इतना ही किया है कि कभी जाकर आपने मेकअप करवा लिया तो कभी जाकर आपने थोड़ा सा ड्रेस डिजाइन पसंद कर ली होगी। इससे ज्यादा मेहनत क्या किया आपने? हाँ, मेहनत तो किया होगा आपने। किस तरीके से एक अंकल को फंसाकर आप उसकी मिसेस पटौदी बन गई हैं और आतंकवादी अपने बेटे का नाम रख लिया तैमूर। तो आप फिर से प्रेग्नेंट है, उसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई। और उसका नाम आपने सोच ही लिया होगा कि किस आतंकवादी कुख्यात अपराधी जिन्होंने हमारे हिंदुस्तान का हमेशा से हमेशा से हिंदुस्तान और हिंदुस्तानियों को ध्वस्त किया हो, जिसने हमारे भारत की इज्जत पे हमेशा, जैसे आपने पता ही होगा किस तरीके से क्रूर कुख्यात अपराधी था ये तैमूर। तो इसी तरह का इनका कोई भी अगर कोई नेक्स्ट बेबी आता है तो उसका नाम इन्होंने पहले ही सोच रखा होगा। ये है इनका, जिन्होंने लव जिहाद को बढ़ावा देने में जरा सा भी हिचकियां नहीं ली। जी हाँ, ये तो हम कभी भूल ही नहीं सकते, क्योंकि आप जैसी औरतें मिसाल है इस चीजों को बढ़ावा देने के लिए। क्या भारत और हिंदुस्तान के हिंदू लड़के मर गए थे जो धन और दौलत के लालच में आकर आपने अपनी धर्म को भी एक ताक पे रख दिया? तो ये है आपके संस्कार और ये है आपकी विरासत जो आपको मिली है। तो अपना मुंह बंद करके बैठे मोहतरमा और हमारे सुशांत भाई को जरिया ना बनाए, क्योंकि हम सुशांत के लिए लड़ रहे हैं और तब तक लड़ेंगे जब तक हमें इंसाफ नहीं मिल जाती। तो आप अपने तैमूर के साथ जाके अब्बा डब्बा चब्बा खेलें, हमारे भारत से और हिंदू हिंदुस्तानियों से दूर रहे और हमारे सुशांत के लिए एक शब्द न बोले। हम हिंदुस्तान हैं। बताएं दोस्तों इनको। जय हिंद, वंदे मातरम।